हलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत एक बार फिर से मैं हूँ विश हुआ तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft Excel में Employee Absence Schedule कैसे बनाते हैं एकदम प्रोफेशनल जैसा बनाएंगे और अगर आपको editing नहीं आती तो भी आप बना सकते हैं और भी मिंटों में बना सकते हैं ऐसा नहीं कि बहुत लंबा चोड़ा समय इसमें लगेगा बस इस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहीगा तो देखें Employee Absence Schedule बनाने के लिए हमको Left Hand Side में उपर के Ribbon में File Tab पे जाना है ये रहा File Tab इस पे क्लिक कर दीजे तो कुछ ऐसा पे जापके सामने उपर होगा उसके बाद हमको Right Side में जाना है यहां पर हमको More Templates का Option ये मिलता है ठीक है? More Templates पे क्लिक कर दीजे तो कुछ ऐसा पे जापके सामने उपर होगा अब इस Option को इस्तमाल करने के लिए आपका जो Computer है वो इंटरनेट से Connect होना चाहिए ये बात ध्यान रखेगा अब यहां पर आप देखें ये Search वाले Box में हमको Type करना है Employee Absence ठीक है? उसके बाद Right Side में देखिए Search Option यहां पर आपको मिलता है इस पे क्लिक कर दीजे तो इसने Search करना शुरू कर दिया अभी थोड़ी दिर में आपके पास Template आ जाएगा यह देखिए यह Template बना बनाया Template आपके सामने आप Open हो गया अब इस पे क्लिक करिए उसके बाद यहां से Create बटन आपको मिलता है इस पे क्लिक कर दीजे तो आप देखेंगे कि यह Microsoft Excel के पेच पे आ गया अब यहां पर आप देख सकते हैं कि Absence Key Type इसने बना रखी है V for Vacation, P for Personal C for Sick और यह दो Option छोड़ लखें आप अपने साब से किस्टमाइज कर सकते हैं अब यह बड़ा कमाल का है देखिए यहां पर आप मीचे देखिए January, February, March पूरे महीने को दिया हुआ है और यहां पर आप देख सकते हैं कि Option दिया हुआ है अगर माल लीजे कि यहां पर यह Jordan है अगर यह देखिए यहां पर मैं V Type कर दूँ ठीक है उसके बाद बाहर क्लिक करूँगा तो यह देखिए अपने आप कस्टमाइज हो जाता है जैसे उपर vacation दिया हुआ है इसका यहां पर आ गया ठीक है उसी प्रकार यह देखिए as for sick दिया है अगर मैं यहां पर as type करूँ और बाहर क्लिक करूँ तो यह देखिए यह blue color से यहां पर sick जो है वो absence यहां पर लग गई तो इस तरीके से आप पूरा इसको कस्टमाइज आपको मिलता है और आप अपने हिसाब से यहां पर modification कर सकते हैं यहां से आप नाम वगरा change कर लीजे अपने employees के हिसाब से ठीक है यहां total दे रहा है और यह by default edit भी हो जाता है ठीक है जैसे मैं यहां पर उपर अगर एक वी और जोड़ दूँ यहां पर अभी फिलाल 5 दिखा रहा है मैं एक वी और जोड़ के बाहर क्लिक करूँ तो यह देखी यहां पर इसने 6 total count कर दिया ठीक है इस तरीके साब हर महिने का employee absence schedule बना बनाया पासकते हैं यहां से Microsoft Excel में